फटाक 30 सेकंड में हर खबर डाउनलोड कीजिए तक ऐप।
नमस्कार, आप देख रहे हैं बिज तक, मैं हूँ रजत देवगन। आज बाजार को लगा झटका। जी हाँ, वीकली एक्सपायरी का दिन था, लेकिन ऊपरी स्तरों पर बाजार टिक नहीं पाया और हो गई मुनाफा वसूली। एक सौ सत्तावन अंकों की गैप डाउन ओपनिंग आज इंडियन मार्केट्स पर देखने को मिली थी। वो इसलिए क्योंकि यूएस मार्केट से संकेत आया कि फेड मिनट्स जो जारी हुए हैं उसमें ये बताया गया है कि ब्याज दरें फास्टर पेस पे बढ़ेंगी, हॉकिश है स्टांस, और महँगाई जो है वो ज़्यादातर मेंबर्स मानते हैं कि अब बढ़ सकती है। तो ये दो नेगेटिव ट्रिगर्स थे। यूएस मार्केट्स में डाउ जोन्स एक परसेंट कमजोर, नैस्डैक की जो प्रीवियस सेशन की क्लोजिंग थी वो सवा तीन परसेंट कमजोरी के साथ होती हुई नजर आई थी। तो लगभग तय था कि आज तो प्रॉफिट बुकिंग होगी और वीकली एक्सपायरी वाले दिन ही एक सौ सत्तावन अंकों का गैप डाउन ओपनिंग बहुत मायने रखता है। ट्रेडर्स हो गए थे नर्वस। एशियन मार्केट से जो क्यूज मिल रहे थे वो भी नेगेटिव थे। तमाम एशियन मार्केट्स लाल निशान में कामकाज कर रही थी। खबर नॉर्थ कोरिया के हवाले से भी थी। कल बाजार बंद होने के बाद खबर यह आई थी कि नॉर्थ कोरिया ने मिसाइल टेस्ट किया है, इसकी पुष्टि भी नॉर्थ कोरियन सरकार ने कर दी है। नेगेटिव ट्रिगर। कोरोना के बढ़ते मामले विश्व भर में वो चिंता पैदा कर रहे हैं, एक और नेगेटिव ट्रिगर। अब देखिए, इतनी ज़्यादा बढ़त जो निफ्टी पे ऑलरेडी हो गई हो और सत्रह हज़ार नौ सौ, अठारह हज़ार एक रेजिस्टेंस का काम कर रहा हो, तो प्रॉफिट बुकिंग करना ही ट्रेडर्स सही मानते हैं और वही आज के सत्र में होता हुआ नजर आया। दिन के दौरान संभल जरूर गए, वो इसलिए क्योंकि लोअर लेवल से निफ्टी नब्बे अंक रिकवर करता हुआ नजर आया है। एक बार तो निफ्टी बैंक हरे निशान में भी पहुंच गया था, लेकिन ऊपरी स्तरों पर टिकना हो रहा था मुश्किल। अब क्लोजिंग में आपको बताऊं तो निफ्टी में आज सत्रह हज़ार सात सौ पैंतालीस की क्लोजिंग है। आज के दिन का लो सत्रह हज़ार छः सौ पचपन का, वहां से लगभग नब्बे अंक उछले हैं। कुल मिलाकर 179 पॉइंट्स डाउन रहे। निफ्टी बैंक सैंतालीस हज़ार चार सौ नब्बे की क्लोजिंग, एक बार तो हरे निशान में भी लौटता हुआ नजर आया था, लेकिन संभाल नहीं पाया अपनी बढ़त को और 205 अंक गिरकर बंद हुआ। अल्टीमेटली सेंसेक्स 621 अंकों के आसपास की गिरावट आज के सत्र में झेल गया। तो प्रॉफिट बुकिंग थी क्लियर कट आज। एडवांस डिक्लाइंस निफ्टी पे 15 ऐसे शेयर्स जो बढ़कर बंद हुए हैं और 35 शेयर जहां पर आज गिरावट देखने को मिल रही है। विक्स ये पिछले दो ट्रेडिंग सेशन से अच्छा खासा बढ़ा है। कल भी हमने देखा था छः सात परसेंट का मूव था और आज भी लगभग सवा चार परसेंट के आसपास का मूव, तो यानी अठारह के लेवल पे पहुंचता नजर आया है इंडिया विक्स। निफ्टी में गिरावट कौन कर रहा था? रिलायंस इंडस्ट्रीज प्रबल था गिरने में और इसमें इकतालीस अंकों का योगदान है। एच डी एफ सी बैंक और एच डी एफ सी लगभग बीस से तेईस अंक योगदान करते हुए नजर आए। इन्फोसिस और टी सी एस की वजह से निफ्टी को झटका लगा। टी सी एस बारह अंक और इन्फोसिस लगभग बीस अंक कंट्रीब्यूट करता हुआ नजर आया। जो तेजी वाले स्टॉक्स थे उसमें एक दिन भर चला वो था यू पी एल, लगभग दो सवा दो परसेंट के आसपास का return. IndusInd bank later half में चढ़ा पौने दो परसेंट, बजाज ऑटो डेढ़ परसेंट, भारती एयरटेल और मारुति जैसे स्टॉक्स सवा एक परसेंट से डेढ़ परसेंट के आसपास की तेजी शो कर गए। लेकिन गिरावट J S W steel, UltraTech, Shree cement, Tech Mahindra, Adani ports दो परसेंट से तीन परसेंट कमजोर। कमाल वो शेयर कर रहे थे जो ब्रोकिंग हाउसेस के रडार पर थे। जेफरीज की एक रिपोर्ट आई थर्मेक्स पे और उन्होंने बाय रेटिंग दे दी और अपग्रेड कर दिया, इनफैक्ट बाय रेटिंग देकर टारगेट सेट कर दिया दो हज़ार पाँच सौ।
पचहत्तर का। हमने देखा कि अच्छी खरीदारी शुरुआती सत्र से बन गई और तीन परसेंट उछल गया थर्मेक्स। जो जेफरीज ने रिपोर्ट निकाली उसमें बताया गया एफ आई ट्वेंटी थ्री से एफ आई ट्वेंटी फोर का ई पी एस अनुमान भी उन्होंने बढ़ा दिया है ग्यारह से छत्तीस परसेंट। तो अच्छी रिपोर्ट थी, उसका असर थर्मेक्स पे पड़ा। यूपीएल निफ्टी का टॉप गेनर लगभग सवा दो परसेंट की मजबूती के साथ हुआ है बंद। इसमें सी एल एस ए की रिपोर्ट थी और उन्होंने भी स्टॉक का टारगेट जो है पहले एक हज़ार साठ का रखा था, उसको बढ़ाकर ग्यारह सौ कर दिया, बाय रेटिंग को मेंटेन किया और F I twenty two, F I twenty four का जो ई पी एस अनुमान है उसमें दो से तीन परसेंट की बढ़ोतरी कर दी। के पी I T take कमाल की रिपोर्ट थी गोल्डमैन सैक्स की। उन्होंने ये बोला कि हम कवरेज इनिशिएट कर रहे हैं के पी I T take पे और जो लक्ष्य दे रहे हैं वो एक हज़ार चालीस का है। अब ये देखिए स्टॉक छह सौ, छह सौ तीस के रेंज के आसपास है, आज छह सौ इकतीस की क्लोजिंग है जो कि छः परसेंट बढ़कर हुई है और टारगेट दिया जा रहा है एक हज़ार चालीस का। तो गोल्डमैन सैक्स की जो रिपोर्ट आई K P I tech, K P I T tech, उसके बाद ताबड़तोड़ तरीके से चढ़ता हुआ नजर आया। एफ एन ओ गेनर्स में आप पाएंगे एन बी सी सी को बजट से पहले अच्छा मूव दिला गया आज, लगभग आठ परसेंट ऊपर। डेल्टा कॉर्प यहाँ पर लगभग साढ़े चार परसेंट की मजबूती देखने को मिली। गुजरात गैस अच्छी तेज़ी में था आज ये स्टॉक, चार परसेंट ऊपर। मदरसन सुमी और भारत फोर्ज जैसे जो स्टॉक थे यहाँ पर भी लगभग लगभग चार परसेंट के आसपास का रिटर्न बनता हुआ नजर आया। एफ एन ओ लूजर्स में Persistent Systems, City Union Bank, J S W Steel, Shriram Transport और अल्ट्राटेक जैसे स्टॉक्स ढाई परसेंट से तीन परसेंट कमजोर हुए। सेक्टर स्पेसिफिक जहां खरीदारी बनी वो देखिए आप, पहला था मीडिया जिसमें T V eighteen broadcast, Zee entertainment, P V R एक परसेंट से डेढ़ परसेंट मजबूत हुए और ऑटो का दिन था जिसमें भारत फोर्ज यहाँ पर अच्छी तेज़ी बनी लगभग पौने चार परसेंट के आसपास की। बजाज ऑटो और T V S motor two wheeler pack में एक्टिव थे, डेढ़ परसेंट ऊपर। मारुति में एक परसेंट का रिटर्न था और आयशर मोटर्स भी एक परसेंट ऊपर था। कंज्यूमर ड्यूरेबल्स और कंज्यूमर गुड काउंटर में बाटा इंडिया का नंबर आया, ढाई परसेंट ये ऊपर। Rajesh Exports, Amber Enterprises, Orient Electric और कजारिया सिरामिक्स जैसे स्टॉक सवा एक परसेंट से ढाई परसेंट मजबूत होते हुए नजर आए। सरकारी बैंक्स लेटर हाफ में चल रहे थे, चुनिंदा banks, J and K bank, bank of Baroda, Union Bank, I O B जैसे जो स्ट्रक्चर्स थे लोअर लेवल से अच्छा पुल बैक शो कर रहे थे। जो दिन नहीं था उसमें था IT. IT में आज के सत्र में मुनाफा वसूली फिर से आई और इस हफ्ते देख रहे हैं बहुत खराब प्रदर्शन है IT stocks का। अगले हफ्ते आने हैं बड़ी कंपनियों के नतीजे। IT में आज जो गिरा उसमें टेक महिंद्रा ढाई percent, H C L technologies, Mindtree जैसे जो स्टॉक्स थे वहाँ पर डेढ़ परसेंट से दो परसेंट की करेक्शन थी। L N T Infotech, L N T technology services, Mphasis, T C S, Infosys, सारी दिग्गज कंपनियां फिर से लाल निशान में। रियलिटी स्टॉक्स हायर लेवल पर टिक नहीं पाए। Brigade, Lodha developers, Phoenix limited, India Bulls real estate, Oberoi realty और प्रेस्टीज एस्टेट जैसे स्टॉक्स डेढ़ परसेंट से चार परसेंट कमजोर हुए। फाइनेंशियल सर्विसेज जिसमें श्रीराम ट्रांसपोर्ट सबसे ज़्यादा कमजोर था, ढाई percent, H D F C limited दो परसेंट नीचे, कोटक बैंक, जैसे स्टॉक्स HDFC बैंक तो कमज़ोर था ही, इसके अलावा S B I life, H D F C A M C ये स्टॉक्स सवा एक परसेंट से डेढ़ परसेंट के आसपास कमज़ोर। एफ एम सी जी में भी मुनाफा वसूली देखने को मिली। Varun beverages, Nestle, H U L, Tata consumer एक परसेंट से साढ़े तीन परसेंट कमज़ोर होते हुए नजर आए। एक सेक्टर जो ताबड़तोड़ रिटर्न दे रहा है वो है चीनी से जुड़ी हुई कंपनियां। जी हाँ, इस हफ्ते बहुत बेहतर प्रदर्शन ऑलरेडी हो चुका है, बजट से पहले चाल बन चुकी है और आज जो नंबर आया उसमें था धरानी शुगर दस परसेंट ऊपर। इसके अलावा शक्ति शुगर, डीसीएम श्रीराम आठ परसेंट का return, Rana sugar, Ugar sugar, Magar sugar में साढ़े पाँच परसेंट से साढ़े छः परसेंट की कमाई। K M sugar, Dwarikesh sugar, Bajaj Hindustan पाँच परसेंट से ज़्यादा उछले। रेणुका शुगर और दालमिया शुगर जैसी कंपनियां डिलीवर कर गई आज के सत्र में, तो अच्छे रिटर्न्स निवेशकों को ऑलरेडी मिल चुके हैं। मिड कैप गेनर्स की और स्मॉल कैप गेनर्स की सूची ज़्यादा है गिरते मार्केट में, जिसमें आप पाएंगे जैन इरिगेशन और फिलाटेक्स को दस परसेंट ऊपर मिड कैप स्टॉक्स हैं ये। पूनावाला फिनकॉर्प, महाराष्ट्र सीमलेस जैसी जो कंपनियां हैं सात परसेंट से नौ परसेंट उछली। H L E Glascoat, Elgi equipment, Swan energy छः परसेंट से सात परसेंट का return. Kirloskar brothers, future retail, Mahindra logistics और I F B industries चार परसेंट से लगभग छः परसेंट के आसपास का रिटर्न। स्मॉल कैप गेनर्स में जो सर्किट लगे बीस परसेंट के, उसमें Gulf Petro, A R S S infra और जी लर्न को पाएंगे। इसके अलावा कंप्यू एज, नहार कैपिटल, बंसवारा सिंटेक्स पंद्रह परसेंट से साढ़े उन्नीस परसेंट मजबूत। Nahar poly, Bharat gears, Mirza international बारह परसेंट से तेरह परसेंट का रिटर्न। काया, पनामा पेट्रो और ट्राइजन जैसी जो कंपनियां थी ये कमाल कर गई आज गिरते बाजार में दस से बारह परसेंट उछल कर बंद हुए हैं तमाम स्टॉक्स। बावन हफ्ते की ऊंचाई इनमें से बहुत सारे स्टॉक्स छू रहे हैं, जैसे कि पूनावाला फिनकॉर्प बावन हफ्ते की ऊंचाई पे है, आज तो कमाल ही कर गया। बलरामपुर चीनी, K P I T tech, K P R mills, ये तमाम स्टॉक एक साल की ऊंचाई को छू रहे हैं। और पेज इंडस्ट्रीज, थर्मेक्स जैसी जो कंपनियां हैं बावन हफ्ते की ऊंचाई पर हैं। लेकिन अब आगे क्या होगा, देखिए अब रिजल्ट्स की तैयारी होगी। अगले हफ्ते मेजर प्लेयर्स हैं जो IT के, उन कंपनियों के नतीजे आने हैं, तो उससे पहले बाजार कहीं ना कहीं कॉशियस ज़रूर होगा। प्री बजट रैली ऑलरेडी बन चुकी है, हम अभी भी कह रहे हैं कि बाय ऑन डिप्स की मार्केट है और आज वो प्रूव भी हुआ है। लोअर लेवल से एक अच्छा पुल बैक बैंक निफ्टी में सबसे पहले बना, उसके बाद निफ्टी कैचअप करता हुआ नजर आया। लेकिन हाँ, एक ऑलरेडी झटका लग चुका है और अब नतीजों से पहले अब बेटर प्लेयर्स पे बेट लगती हुई नजर आएगी। लेकिन ये प्रूव हुआ कि सत्रह हज़ार नौ सौ, अट्ठारह हज़ार ये एक रेजिस्टेंस जोन बाजार का बनता चला गया। तो अब सपोर्ट और रेजिस्टेंसेस लेवल आप नोट कर लीजिए, उतार चढ़ाव बढ़ सकता है और आज भी वोलेटिलिटी बढ़ी है। ये बढ़ती वोलेटिलिटी कहीं ना कहीं चिंता पैदा कर रही है। लेकिन सपोर्ट के तौर पे सत्रह हज़ार छः सौ पचपन ये पहला सपोर्ट जो आज का लो है। इसके अलावा सत्रह हज़ार पाँच सौ नब्बे ये दूसरा सपोर्ट निकल के आएगा। मेजर सपोर्ट लेवल सत्रह हज़ार छः सौ का ही है और वहीं से ही एक अच्छा पुल बैक इंडियन मार्केट्स ने आज भी डिलीवर किया है। रेजिस्टेंस ये जो है सत्रह हज़ार आठ सौ पचपन पे पहली बनेगी, उसके बाद सत्रह हज़ार नौ सौ बाईस की रेजिस्टेंस, यानी कि अट्ठारह हज़ार मोटा मोटा ये लेवल है जिसको क्रॉस करना वायदा कारोबार के आंकड़ों के हिसाब से भी बहुत मुश्किल है ऐसे में ट्रेडर्स के लिए। उसके ऊपर निकलते हैं अठारह हज़ार के ऊपर तो फिर तो बहुत तगड़ी खरीदारी होती हुई नजर आएगी। लेकिन फिलहाल जो रेजिस्टेंस है वो रेजिस्टेंस है अठारह हज़ार का एक major resistance Indian markets face कर रही हैं।